आज अधेर महां देव मैं आपका आचार्द्यव आज इस वीडियो पे चर्चा करेंगे गवाहत्त पून पर सरत्र पूनिमा सरत्र पूनिमा दोजारी केश में मंगलवार को 19 तारिखो मनाई जाएगी सरत पूरिमा को कोजागरी पूरिमा, कौमधी पूरिमा और कुमार पूरिमा के नाम से जाना जाता है सरत पूरिमा के दिन धर्ती के बहुत सन्निकट होता है चंद्र, इसलिए ज़्यादा चमकीला दिखाई देता है चांद की जो रोशनी सरद पूडिमा के दिन पढ़ती है वो अन्य 365 डेज में नहीं पढ़ती है इसलिए ऐसा कहा जाता है कि चंद्रमा इस दिन 16 कलाओं से युक्त होता है इस संसार में 16 कला सिर्फ ब्रिंदावन बिहारे लान लेकर आये हैं भगवान राम बेब बारा कला लेकर ही आये थे अब 19 तारिक को सायंकाल 7 बजे से लेके 20 तारिक को 8 बज कर 20 मिनट तक पूडिमा आती थी है इसलिए या ब्रत या पर्व या तिवार 19 तारिक मंगलवार को ही मनाया जाएगा इसके माहत्य की बात करें तो चांद धरती के सबसे सन्निकट होता है नजदीक होता है इसलिए बहुत मनोरम दिखाई देता है चंकीला दिखाई देता है और कहा जाता है कि इस दिन अम्रित वर्षा करता है अम्रित वर्षा का तार्थ पर है कि चंद्रमा सभी और सदियों का पती माना जाता है और सदियों का पती है और सदियों का देवता है इसलिए इसको अम्रित वर्षाने वाला कहा गया है दूसरा इसी दिन समुत्रमंतन के पस्चात महा लच्मी का आविर भाव मनें ये सरत पूडिमा लच्मी जी का जन्मोत सव है ऐसा आप कह सकते हैं इसी दिन मतुरा ब्रिंदावन में भगवान प्रिश्ण ने महा रास का आयोजन किया था या महा रास किया था ऐसा आप कह सकते हैं तो चन्रमा सोला कलाओं से युक्त होता है सोला कला आध्यात्मिक और सारेरिक दोनों रूपों से युक्त होकर असाध्य रूपों को दोर करने के जो विदी है वो सोलाग कलाओं की विदी है सोलाग कलाओं जो है वो जीवर में आपको निरनतर हर जगा उन्नत प्रदान करने वाली है क्या करना है इस दिन तो इतनी भी आपके उसदिया है वो इस दिन आपको लाग पहुंचाती है तो उसदियों का सिवन करें और सदियों को चांद की रोशनी में रखें चांद की चांदनी में बैठें उसको अपलक निहारें इस दिल सुवे में धागा डालने का भी विहान है इससे आपकी आँखों की रोशनी बढ़ती है ये रात्री का कारह है उसके पहले सायंकान अपने पूजास्तल को सुच रखे सुच करे भगوान विष्णों की आराधना करे तुलशी पर एक देशी घी का दीपक जलाए भर के दरवाजे पे भी सायंकान एक दीपक जलाए और जब आप लश्मी आराधना कर लें क्योंकि लश्मी जी का जन्मोंत सव है तो ग्यारात दीपक जो है चान्द की रोशनी में रखें घी का दीपक जलाएं बेतर होगा प्रातना करें संभव है तो स्त्री यंद्र की अस्थापना करें कनकधारा यास्त्री सुप्त का पाट करे और जो आपने खीर बनाई है वो खीर चांद की रोशनी में रखें उसके पस्चाद दूसरे दिर उस खीर का भगवान को मने माता राने को भोग लगाएं भोग लगाने के पस्चाद स्वता ग्रहण करें ऐसी माननेता है कि जो खीर ह खीर चंद्रबाद की रस्मियों से अम्रित को खीच लेती है चांद समुद्रश्य पैदा हुआ है लश्मी जी का भाई है अब दोध चावल यह दोनों चंद्रबाद की रोशनी को खीचने का कारे करते हैं तो इस वज़ा से ऐसा माननता है कि इस दिन अगर आप खीर बनाक चांद की रोशनी में रखते हैं तो उस वज़ा रोशनी से अम्रित के कर्ण आपके खीर में आ जाते हैं जिनको खाने से आप एक वर्स तक रोगों से दूर रहते हैं सरीयर अम्रित में रहता है सरीयर ग्यार में रहता है इस दिन भगवान ने महारास का आयोजन किया महारा आत्मा को पर्मात्मा से मिला देने की प्रक्रिया का नाम है, सारे रिक मिलन की प्रक्रिया का नाम नहीं है, और ख़ता ये कहती है कि बगवार प्रिष्ण ने उस दिन एक रात को ब्रमाजी की रात, मनुष्य की एक रात को ब्रमाजी की एक रात बना दिया था, मतलब हमारे कर कि अबड़ों रातों का पिसले Але इसको एक नाम कहते हैं कोजगरी पुड़िमा कता यह कहती है कि इस Congratulations संन्सारों और पंसती है कोजगरी कौन जाग रहा है कौन जाग रहा है कि पुड़िशा में इसको कुमार पुड़िमा के नाम से जाना जाता है जातर कन्याएं इस दिन ब्रत रखती हैं सुयोग के बर प्राप्ती के लिए तो लड़के भी ब्रत रख सकते हैं सुयोग के कन्या की प्राप्ती के लिए सास्टकारों की बात माने इस दिन संतान प्राप्ति के लिए भी ब्रत रखा जाता है मनि इसका ब्रत संतान के संतान को देर जिवी बनाने के लिए संतान प्राप्त करने के लिए इस दिन आयोजिन किया जाता है देखिए इस दिन लश्मी जी का जर्म हुआ इसके पस्चात आप आने वाला है लश्मी पूजन दीपा वली तो कैसे पूजन करें ठीक है ना क्या वो प्रक्रिया है कि जिससे आपके धन धान ने बना रहे तो शरत पूडिमा कोजागरी पूडिमा कौमदी पूडिमा और कौ आपको अगले वीडियो में करेंगे कि आगर आप धन प्राप्ति करना चाहते हैं आप काम की प्राप्ति करना चाहते हैं आप किशी का वश्री करना चाहते हैं तो यह सारी सिज़ें आप इस दिन से स्टार्ट करके प्राप्त कर सकते हैं चलिए चर्चा करते हैं नेश्ट वीडियो में तब तक आपके लिए राव